हेलो व्यूअर्स, इस वीडियो में मैं बात करूंगी oxymoron की। इस वीडियो में हम देखेंगे oxymoron होता क्या है। सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी definition की और फिर examples के साथ इसको समझेंगे। Oxymoron इन एक्चुअल एक figure of speech है। It is derived from Greek words oxyos which means sharp, morons which means dull. Sharp कोई ऐसी चीज़ जो बहुत तेज़ होती है और डल कोई ऐसी लेजी चीज़ या कोई बोरिंग चीज़। इसकी definition देखते हैं। An oxymoron is a figure of speech that combines two contradictory or opposite terms. यानी कि oxymoron एक figure of speech है जो दो contradictory यानी कि opposite words को साथ जोड़ता है। किस लिए? To create a unique and often humorous effect. एक यूनिक मीनिंग बनाने के लिए या ह्यूमरस इफेक्ट क्रिएट करने के लिए। It's all about the unexpected combination of contrasting ideas. ये क्या है? अनएक्सपेक्टेड कॉम्बिनेशन है, यानी कि ये एक्सपेक्टेड बिहेवियर नहीं है। जैसे लिविंग को डेड के साथ जोड़ देना, ओपन को सीक्रेट के साथ जोड़ देना, वर्चुअल को रियलिटी के साथ जोड़ देना, बिग को बेबी के साथ जोड़ देना। अब हम इसकी examples देखते हैं। नंबर वन पे हमारे पास लिविंग और डेड की example. लिविंग का मतलब होता है कोई ऐसी चीज़ जो जिंदा हो और डेड का मतलब होता है कोई ऐसी चीज़ जो मर चुकी हो, जो अब जिंदा ना हो। इसमें हो सकता है कि हम किसी ऐसे इंसान की बात कर रहे हो जो बज़ाहिर तो जिंदा है लेकिन उसका ज़मीर मर चुका है। नेक्स्ट example हमारे पास है it is an open secret. Open भी है और सीक्रेट भी है। दे आर अलोन टुगेदर, यानी कि वो अलोन अकेले भी हैं और टुगेदर इकट्ठे भी हैं। ये दोनों आपस में ऑपोजिट वर्ड्स हैं। नेक्स्ट example हमारे पास है this dish is bitter sweet. Bitter और स्वीट आपस में ऑपोजिट वर्ड्स हैं लेकिन इनको साथ जोड़कर एक यूनिक और ह्यूमरस इफेक्ट दिया जा रहा है। I have experienced virtual reality through this Snapchat AI. Snapchat का जो एआई है उससे बात करें तो वो ऐसे लगता है जैसे किसी इंसान से बात कर रहे हैं, लेकिन इन एक्चुअल वो इंसान नहीं है। तो वर्चुअल और रियलिटी को आपस में जोड़ा जो कि एक दूसरे के ऑपोजिट वर्ड्स हैं। अगर आपको oxymoron की समझ आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much.